सबसे पहले फेस को हम टोनर की सहाइता से क्लीन करेंगे क्य KEYONKIN जो भी हमारे फेस पे डस्ट लगी होती है वो पूरी यसे हट जाती है उसके बाद अगर हम प्लीच करेंगे तो हमारे फेस को हाब नहीं होगा हमारे को इलर्जी नहीं होगी दाने निकलेंगे इस अच्छी तरह से bleach हो जाएगी अब हम bleach apply कर रहे हैं आप देख सकते हैं आपको एक्टिवेटर जैसे कि हम एक चमच अगर ब्लीच लेते हैं तो हम उसमें एक चुटकी एक्टिवेटर में लाएंगे एक्टिवेटर की मात्रा हमेशा bleach में कम रखनी चाहिए और जितना अच्छा हम bleach को mix करेंगे एक भी मतलब दाना bleach में नहीं रहेगा एक्टिवेटर का उतनी ही bleach हमारी face को अच्छी करती है वैसे यह मैं हर्बर bleach कर रही हूँ face के लिए हर्बर bleach ही अच्छी होती है मार्किट में bleach बहुत सारी आती है लेकिन मैं आपसको यही राय दोंगी जितना भी हो आप हर्बर bleach ही यूज़ करें जिससे कि कभी भी आपको face पे rashes नहीं आएंगे दानी नहीं आएंगे अलर्जी नहीं होगी और आपकी skin जलेगी नहीं और skin के tone के according की bleach को रखना चाहिए 5 मिनिट, 8 मिनिट या 10 मिनिट इससे ज़्यादा bleach को कभी भी face पे नहीं रखना चाहिए मैं आप लोगों को यहीं बोलूँगी ज़्यादा तेर bleach रखने से skin जल जाती है और अगर ऐसा कभी white chance हो जाए तो आप बरफ apply कर सकते हैं जिससे कि आपकी skin सही हो जाएगी अब आप देख रहे होंगे कि bleach में थोड़े थोड़े से बुल बुले से उठ रहे हैं थोड़े सा स्पूल रही है मतला bleach तब यह हम हम वीस में धीरे धीरे उंगली apply करेंगे उंगली की सायता से गोल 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 को दुवारा से इसको चलाएंगे जिससे कि पूरी face की bleach में आपका हाथ लग जाए और main हम bleach इसलिए करते हैं face पर कि जो हमारे चहरे पर काले ज्यादा भूरे या जो बाल चहरे पर गंदे लगते हैं उनको ढखने के लिए क्योंकि bleach से बालों का रंग इसकीन के रंग जैसा हो जाता है bleach को मैं यह आपको बताऊंगी कि bleach कम से कम महिने में एक बार ही करें हो सके तो क्योंकि bleach चहरे को ज्यादा अच्छड़ जड़ने लेते हैं मतलब मैं यह नहीं कहूँगी कि खराब है महिने में एक बार अपलाई करें, फेशियल आप जाए में दो बार या तीन वार ले सकते हैं, लेकिन ब्लीच आप महिने में एक बार ये अपलाई करें, ये मेरा अपना खुद का experience है, मैं उसलिए बतारी हूँ, अब आप फो ब्लीच में पांच मिट होने को आ रहे हैं, तो अब आप आँखों के साइड से, आँखों के बिल्कुल नीचे वाले एरिये से सबसे पहले हटाएंगे, क्योंकि वहाँ सबसे ज़्यादा रैशिस होते हैं, तो वह आप उगली साथ नाप के, आप आँख के एंगल के हिसाब से आपको वह लेना है, और हलका हलका सा महाँ जिससे की आपके गालों में रैशिस नहीं होंगे, आप मात्य को साफ करेंगे, देखिए आप मात्य के सारे बाल, उसके बाद आप नाप को करेंगे, उसके बाद गालों के बीच वाले वाष्यियों को करेंगे, साइट से नहीं करेंगे, कlink के साइट के सबज़ी दबाल डार्क होते हैं, इसके बाद आप पूरे फेस को क्लीन कर देंगे अब आप देख सकते हैं ब्लीच के बाद फेस कितना क्लीन हो गया है और आप देखें आपको कहमी बाल नजर नहीं आ रहे हैं थैंक यू फ्रेंड्स अब देखें अब आपको कितना क्लीन है